नमस्कार फ्रेंड मैं आराधना और आप लोगों को स्वागत करती हूँ मैं अपना चैनल में तो यह देखिए पूरा समान बिखरा हुआ है और हमारे घर में आज हो रहा है पेंट तो यह है दुर्गा पुजा के बाद अधिपावली से पहले का तो मेरे घर में पेंट हो रह है किसी को रखे नहीं है करने के लिए तो देखिए ऐसा पेंट हुआ है दो कलर दो दिवाल में ऐसा कलर एक कलर और दो दिवाल में एक कलर तो यह बाहर वाला छोटा वाला रूंग का है यह पेंट हो रखा है कम्प्लीट हो गया साफ सफाई हो गया सामान भी रख दिए दूसरे दिन कीये थे यह किचन का पैंट आब टायल और नीचे सबाइक करना है पैंट तो हमारा हो गया उपर पुरा फिनिशींग नीचे टायल साफ करना है बस हो जाएगा किचन का और ये पेपर लगाना है उसमें इसलैप में और ये नौड़ात्री का क्लीप है देखिए बच्चे सब डांस कर रहा है और धोलक विवज रहा है और ये मुझे खाली इक्सरी बना है मेहंदी लबारी है मेरे बेटी तो ये क परवाचाथ का मेहंदी है परोश का परोशी आई थी नुमारे फ्रेंड है तो उसका जो है मेहंदी लगा रही है प्रेंका मेरे बेटी के नाम है प्रेंका वो प्रेंका लगा रही है और मेहंदी पूरा देखिए कैसा लगा रही है और मेहंदी अगर अच्छा लगता है आ लाइक कर दीजेगा प्लीज और चैनल को कर दिजेगा सस्क्राइब और अपने दोस्तों में सेर इतना मेंनत करने का ऊपल तो तोरा साथ शेर और सस्क्राइब और लाइक तो बनता ही है तो आप लोग आगे बढ़ाईए और इससे भी अच्छा अच्छा वीटियो में लेके आने का कोशिश करूंगी तो ये मेहंदी देखिए अभी तो शुरुआत की है और आगे आप मीजिक के साथ इंजाइ किचिए मेहंदी कब तक के लिए बाई नमस्ते कि अच्छा तो ये विए तो बी चली जाएगे उसके बाद का करो गया देखिए तो आगे ने तो पाम करने पर देखिए तो ने कर्वाल अगया तो व्याना पेटी के तरा आई कि अगई तो पोंचा है जर अची नहीं लगी तो वह तो ले ही लिया तो तो आगी है नहीं कि दोभाई नहीं कि दो लगा अब रूख जया एले विटी बनाना लगी तो जो प्रतिकित रहो तो फ्रेंड वीटियो चुर के मत जाईएगा क्योंकि मैं आगे बनाने बाली हूँ एक इंटरेस्टिंग रेसिपी बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी तो फ्रेंड यह मैंने जार हूँ चटनी बनाने इसको प्लास्टिक चटनी कहता है क्योंकि यह देखने में लास्ट में प्लास्टिक के तरह एकदम हो जाता है पपीता तो इसलिए यह पपीता का बनता है तो मैंने इसको पपिता को छिल लिया था और छिल के चुटा-चुटा पीस काट के जैसे आपने देखा और उसको पानी से उबालने के लिए रख दिया हूँ जब इस्तीज गिया हलका हलका तो उस समाई आप अपना अंजाद के हिसाब से चीनी डाल दीजिए और स्वात का अनुशार जैसे मीठा आप खाना चाते हैं उसे साथ से चटनी में जैसे मीठा खाना चाते हैं आप उसे साथ से चीनी डावरीजिए और इसको पकाते रहें तो पकाते पकाते जो है चीनी का सेरा जो है गारा हो जाएगा और ये पपीता के अंदर चीनी का रस घुच जाएगा मिठा और ये पपीता एकदम मतलब आडपार पन्नी के तरह दीखेगा एकदम इसलिए इसको प्लास्टिक के तरह दीखेगा में ढख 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 के इसको देखिए पूरा जो है पानी सोक लिया है चीनी इसमें अंदर चला गया है iba दम आर्रशुखा दarseखा हो गिया है और यह दिखाती हूँ मैं देखिए यह देखिए यह प्लास्टिक के तरह रही है न तो इस एक दम पूरा मैस कर यह कर यह तो इसमें अब आप आप अमचूर पाडर भी मिक्स कर सकते हैं या तो इमली के पल इमली को फुला दीजेगा पानी में और उसके बाद उसको पल्प निकालके बीज फेकके और उसको भी इसमें डाल सकते हैं लेकिन मैं इसमें नीबू के रस डालूँगे नीबू के रस से थोड़ा देखने में इसी तरह रहता है यह मैंने ले ली हूँ नीबू और काट ली हूँ हाफाफ करके और यह नीबू के रस निकाल ली हूँ पूरा दो नीबू के रस मैंने निकाली हूँ और इसमें मैं डाल दूंगी आप अपना खटाई के हिसाब से डाल सकते हैं जितना खटा आप खाना पसंद करते हैं उसे सा आजू किसमिस आप दे सकते हैं फ्राइ करके बदाम जो भी जो है ना सुखा मेवर्द देना चाहते हैं आप दे सकते हैं मैं तो कुछ नहीं दिया हूं मैं घरेलू टाइप के बना रही हूं मुझे ऐसी ही अच्छा लगता है और आप दे जिएगा पेंड खेजूर भी दे सक कर देंते तो टेस्ट बहुत दूख गुना बर जाता है घर देने से टेस्ट बहुत अच्छा बर जाता है इस पार इंघरी आप मिलक अमे पल्प आर खजूर गीलता बिसनिकाले घर बॉद्दा घराम काटकर दे सकते हैं तो देखे हमारा चाटनी बन के तयार हुगिया दो तो आज के लिए फीर से वीडियो यहीं तक क्लास्ट करती हूँ और आगे आपके दूसरा कोई नाया वीडियो लेके आऊंगी तब तक के लिए बाई नमस्ते खुश रहिए और सुखी रहिए